कौन से वो मुल्क हैं जिसे तथाकथित तौर पर अलकायदा चुनौती दे रहा है और कह रहा है कि ये हमारे लिए इस्लामी जमीन है। फिलिस्तीन, लेवांत का पूरा इलाका जिसे कहा जाता है, उसमें फिलिस्तीन, इजराइल, सीरिया, देखिए एक के बाद एक जो ये तमाम देश हम आपको दिखा रहे हैं, लेबनान, जॉर्डन, इजराइल और साथ ही तुर्की, ये टर्की, ये तमाम जो देश है वहां पर हैं। सोमालिया का भी वो जिक्र करते हैं, यमन का भी जिक्र करता है और इसी के साथ साथ वो Kashmir का जिक्र कर देते हैं। ये कितनी बड़ी चिंता की बात, डॉक्टर संबित पात्रा।
देखिए Anjana जी, अभी आपने जो नाम दिखाए हैं ये विश्व भर के नाम हैं, चाहे इजराइल का नाम आए, चाहे फिलिस्तीन का नाम आए, चाहे सोमालिया का नाम आए, चाहे जॉर्डन का नाम आए या Kashmir का नाम आए। तो बार बार जो हम लोग कहते हैं कि आतंकवाद एक ग्लोबल थ्रेट है, ये जो जिहाद है ये ग्लोबल थ्रेट है, आज इस प्रकार के प्रेस वक्तव्य से, इस प्रकार के बयानों से स्पष्ट होता है। ये किसी एक मुल्क के लिए, किसी एक देश के लिए ये थ्रेट नहीं है, पूरे विश्व के लिए थ्रेट है। और बार बार पूरा विश्व अब जान चुकी है कि आतंकवाद की घटना और जिहाद की घटना पूरे विश्व में कहीं भी क्यों ना हो, उसका पदचिन्ह जो होता है, उसका सोर्स जो होता है, वो अंततोगत्वा पाकिस्तान से होता है। आज ये बात पाकिस्तान के अलकायदा के इस वक्तव्य के बाद स्पष्ट हो गया है। तो देखिए, पूरा विश्व अब पाकिस्तान को गंभीरता से, जहां तक आतंकवाद का मसला है, बड़े गंभीरता से लेता है, तभी ये आज एफएटीएफ के ग्रे जोन में मौजूद है। आज पूरा विश्व जानता है कि पाकिस्तान टेररिस्तान है दरअसल। और जहां तक भारत का सवाल है, भारत वो प्रथम देश है जिसने आतंकवाद को शुरू से ही गंभीरता से लिया है, क्योंकि आतंकवाद के दंश को सर्वाधिक भारत देश ने ही सहा है। और जहां तक इस विषय को पूरे विश्व में स्थापित करने का विषय है, जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के रूप में भारत में आए हैं, आप देखिए हर विश्व सम्मेलन में, चाहे वो जी ट्वेंटी का सम्मेलन हो, चाहे वो क्वाड की मीटिंग हो, हर विषयों में प्रधान, हर हर स्थान पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आतंकवाद को यथार्थ रूप से रखा है। यूएन में भी प्रधानमंत्री ने जाके एक स्पष्ट रूप से कहा था कि गुड तालिबान और बैड तालिबान, इस प्रकार की पार्थक्यता करने वाले लोग बाद में पछताते हैं। तो भारत आतंकवाद को लेकर सदैव ही बहुत चौकन्ना रहा है और आतंकवाद से लड़ना कैसे है इसके लिए पूरे विश्व को उसने मार्ग दिखाया है, मार्ग प्रशस्त किया है। मुझे तो दया आती है इन पाकिस्तानियों के ऊपर और पाकिस्तान के ऊपर। देखिए, खाने के इनके पास खाने के लिए दाने नहीं है, मगर ये चले हैं पूरे विश्व को कब्जाने के लिए।
मैं
ये तो बड़ी शर्म का विषय है, बड़ी शर्म की बात है साहब।
आपने कहा कि दया आ रही है इन पे और तुरंत सिर झुका लिया उन्होंने।
Anjana मुझे दीजिएगा दो मिनट।
हामिद साहब चलिए बोल लीजिए मन की बात।
नहीं, मैं सुनना चाह रहा था।
और यही वो पूरा इस्लामिक स्टेट बनाने का आपको लग रहा था कि एंड गेम प्लान आएगा, जिसकी वजह से आप लोग, आपको सवाल नहीं सुनना आता क्या मिस्टर खान?
जी मुझे जी मुझे आ, आपको मैं बताऊं, आप जी अन, अन, आप आप सवाल इतने लंबे करती हैं कि दूसरे को बात भी तो करने दें।
इतनी तो तमीज रखिए सर, थोड़ा सवाल सुन लीजिए। क्या आपको ऐसा लगता है, आपको ऐसा लगता है क्योंकि आपके मन में आप इतने उतावले हो रहे हैं ना बोलने के लिए, सुनिए सवाल, क्या यही वो वजह थी जो अलकायदा ने अब ऐलान किया है कि हम इन देशों से भी आजादी लेंगे, जिसमें Kashmir का भी नाम लिया है, जिसकी वजह से इतनी खुशी आप लोग मना रहे थे?
अच्छा उता देखें, बात यह है कि चिंता की बात तो आपके लिए है, क्योंकि Kashmir ने तो आजाद होना ही होना है। आप जो मर्जी कर लें, कोई भी ऑक्यूपाइड जो फ्रीडम मूवमेंट वहां जो चल रही है वो अपने जो है ना रिजल्ट और अंजाम को तो पहुंचेगी। और जो श्रीनगर है वहां पर मुसलमान पाकिस्तान का झंडा जरूर लहराएंगे, एक बात। दूसरी बात ये समझिए कि आप अगर इतने परेशान और अगर आपकी सेना इतनी ताकतवर है तो जब अमेरिका ने कहा था कि अपनी सेना काबुल भेज दे, तो आपके जो जनरल जीडी बख्शी हैं उन्होंने खुद कहा कि हमारे मोदी जी की और हमारे फौजियों की टांगे कांपने लग गई थी जब अमेरिका ने ये डिमांड की कि हमारे फौजी काबुल जाएंगे, अच्छा। यानी तालिबान से मार खाएंगे। अब तीसरी बात सुन लीजिए, तीसरी बात भी सुन लीजिए, और वो ये है कि हकीकत ये है, the reality ये है कि इंडिया को सबसे ज्यादा फिक्र उस बात की है कि वाकई ही तालिबान तो तालिबान, जो Kashmir के अंदर जो लावा पक रहा है आजादी का, मुजाहिदीन का, हुर्रियत के लोगों का, वो ही आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। और आखिरी बात तो ये है कि आप, आप एक बात समझे, आप एक बात समझे,
आ रही आ रही हूं। तो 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 अब तालिबान के साथ साथ एक बार हामिद खान आप अलकायदा की भी जय जय कर दीजिए।
आप बिल्कुल, मैं कहता हूं देखें अलकायदा है, तालिबान है, एक बात याद रखिए, एक बात याद रखिए, हम जे जे नहीं कर रहे, हम फ्रीडम मूवमेंट जो Kashmir की कश्मीरी लड़ रहे हैं, पाकिस्तान उसके साथ खड़ा है, उसके साथ खड़ा रहेगा।
हाँ। आपने सवाल सुना मेरा?
आपने 10 लाख फौजी,
तालिबान कह रहा है Kashmir की बात, अलकायदा कह रहा है Kashmir की बात, माफ कीजिए, तो अलकायदा की भी जय जय कर दीजिए।
आपने, आपने 10 लाख, आपने देखिए, देखिए अंज, अंजना, अंजना, आप, मैं, मैं आपको बता, जी, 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 जी,
तालिबान पर तो ताली बजा ही दिया है इमरान ने। हामिद खान, हामिद खान, हामिद खान, आप अलकायदा की भी प्रशंसा कर रहे हैं ना? अलकायदा के लिए भी ताली बजाएंगे आप।
नहीं, अलकायदा की प्रशंसा नहीं कर रहा, नहीं, अलकायदा की प्रशंसा नहीं कर रहा, मैं उस आइडियोलॉजी की बात कर रहा हूं जिसके तहत मुसलमान हो और कश्मीरी जो 74 ईयर से 1 लाख से ज्यादा जानें दे चुके हैं, हत्या हो चुकी है,
Anjana जी।
हो गया, हो गया, आपकी ये पुरानी कहानी है ना, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो, हो गया, हो गया, ये, ये पक्की पकाई इतनी पुरानी बात है।
आपने 1 मिलियन फौजी खड़ा किया है। हम, हम ये समझते हैं कि अब वक्त आ गया है, now this is the time for the freedom of Kashmir, this is the time for the freedom of Kashmir.
record घिस चुका है, ये वाला record घिस चुका है, record घिस चुका है हामिद खान। पता नहीं अगर आप वाकई पत्रकार हैं, जरा जरा खबर पढ़िए Kashmir में क्या मन रहा है इस बार।
अरे Anjana.